यह दिखेंगे आलू से खाला है यह हमारा चिक्तन यो है यह इसकी तरह से प्राइए होगा है अब आपने इसको जब शोर्बा बनाना है वो बना सकता है यह जब इस तरह से घी सप्रट होने लगे तो इसका मतलब है कि हमारी अच्छी तरह से बुन देए अब हमें इसमें पानी डालूंगी इसमें डालूंगे एक ग्लास पानी इसलुए कि मुझे इसका शोर्बा थोड़ा गड़ा चाहिए तो यह देखेंगे अगर आपको इससे थोड़ा पतला शोर्बा चाहिए या पके इतना रहना चाहिए तो इसमें आप आदा ग्लास और डाल सकते हैं लेकिन मुझे पकने के बाद इससे आता चाहिए तो यह दो जी इसका फाइनल लुक मैं आपको दिखाती हूं थोड़ी देर बात यह देखेंगे अब इसको ढक देती हूं तो अब मेरे चैनल पर नहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें आपको में तमाम वीडियो में सकें अभी हम ढखके इसको दो से चार मिनट मेडियम आज पर पकाएंगे सुरी फिर जो है यह तियार होचाएगा मैं फिर आपको फाइनल लूक इसकी दिखाती हूँ तब तक के लिए लाफ़ेश